So looksmaxxing, I am sure आपने ये वर्ड ना कहीं ना कहीं जरूर सुन लिया होगा, या तो इंस्टा रील्स पर, यूट्यूब पर या यूट्यूब शॉर्ट्स पर। बट ये looksmaxxing है क्या, इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा looksmaxxing क्या होती है एंड कैसे करनी है। एंड सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर ही बात करेंगे, जो चीज़ें सच में वर्क करती हैं, फालतू चीज़ों के बारे में नहीं बताऊंगा। सब कुछ बताऊंगा कौन सी चीज़ें बिल्कुल वर्क नहीं करेंगी, कौन सी चीज़ें सच में वर्क करेंगी, वो भी अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पर, because इसमें से एक एक चीज़ मैंने फॉलो करी हुई है, वो भी खुद। तो looksmaxxing, अब मतलब क्या है इसका? looksmaxxing का मतलब एकदम सिंपल है, अपने लुक्स को मैक्स आउट करना। अब लुक्स को मैक्स आउट करने का ये मतलब बिल्कुल मत समझ लेना कि आप दुनिया के सबसे हैंडसम इंसान बनने वाले हो, सबसे गुड लुकिंग इंसान बनने वाले हो। यहाँ पर अपने लुक्स को मैक्स आउट करना, अपने लुक्स एक इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पर। यहाँ पर हम सिर्फ अपने लुक्स को मैक्स आउट करने की कोशिश करते हैं, अपने लुक्स की, अपने फेशियल फीचर्स की, अपने जो आपका फेस भगवान ने दिया उसकी मैक्स पोटेंशियल तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। इसे कहते हैं looksmaxxing. अब ये करनी कैसे है, क्या इसके स्टेप्स हैं और क्या चीज़ें इसमें सच में वर्क करेंगी, कौन सी नहीं करेंगी, तो मैं उस ऑर्डर में बताऊंगा जो सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग है, जिसके रिजल्ट्स आने में सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा, वो चीज़ें मैं पहले बताऊंगा, एंड जो सबसे जल्दी हो सकती हैं वो सबसे लास्ट में रखी है। तो लिस्ट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले looksmaxxing में आपको टिप वन, तो टिप वन है आपको जिम जाना है। ये वीडियो खत्म होते के साथ ही आपको करना है gym join, because gym join करोगे एक अच्छी फिजिक बनेगी, उससे अब वैसे ही नॉर्मल एवरेज लड़कों से बहुत ऊपर निकल जाओगे। अच्छी फिजिक बहुत ही कम लोगों की होती है, तो अच्छी फिजिक बनाने के लिए आपको जिम जाना पड़ेगा। जिम आपको अभी आज ही ज्वाइन करना पड़ेगा, because gym के रिजल्ट्स आने में लगता है बहुत ज़्यादा टाइम। कितना टाइम? विजिबल रिजल्ट्स आने में आपको कम से कम छः महीने से एक साल तो लगेगा ही लगेगा, इतना कि आप खुद मिरर में कि आपको लगे कि हाँ यार मैं जिम जाता हूँ और मेरे कुछ रिजल्ट्स आ रहे हैं। बट जो फिजिक, ड्रीम फिजिक आपके दिमाग में, जो आपने अपने इंस्टा मॉडल किसी की देखी होगी या कोई सेलिब्रिटी की देखी होगी, उसे अचीव करने में तो आपको अराउंड थ्री ईयर्स तो आपको मिनिमम लगने ही लगने हैं। ड्रीम फिजिक तक पहुंचने के लिए आपको कम से कम तीन साल चाहिए एंड विजिबल रिजल्ट देखने के लिए आपको कम से कम छः महीने से एक साल का टाइम तो लगेगा ही। ऐसा कुछ नहीं होने वाला कि एक महीना दो महीना आपने जिम किया और बहुत अच्छी body बन गई। इस गलतफहमी में आपको बिल्कुल नहीं रहना है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जिम आपको जल्दी से जल्दी स्टार्ट करना है, because उसके रिजल्ट्स आने में टाइम लगेगा सबसे ज़्यादा। जिम जाओगे अच्छी body बनेगी, उसके फायदे क्या क्या हैं? एक तो अच्छी body बनेगी, आप मिरर में देखोगे आपने body अच्छी बना ली है तो आपको आएगा सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर आप बुली होते हो तो वो नहीं होगा, अगर आपके अंदर कोई फियर था या कोई मार देगा ऐसा कुछ कर देगा तो आपके अंदर से वो फियर थोड़ा निकल जाता है, आप थोड़ा कॉन्फिडेंट हो जाते हो क्योंकि अच्छी body आपने बना ली है, आप थोड़ा कॉन्फिडेंट फील करोगे अपने अंदर। सेकंड, आप में सेल्फ बिलीफ बढ़ता है। सेल्फ बिलीफ क्यों बढ़ता है? जब मिरर में देखते हो कि हाँ मैंने ये चीज़ अचीव करी, मैंने दिमाग में कुछ सोचा एंड उसके रिजल्ट आज मेरी आंखों के सामने मैंने अचीव किया, तो आपको अपने ऊपर एक विश्वास हो जाता है कि हाँ यार जो चीज़ मैं सोचता हूँ वो मैं कर सकता हूँ। तो जिम जाकर body बनाने से आपका सेल्फ बिलीफ भी बढ़ता है। एंड नंबर थ्री तो बहुत ही ऑब्वियस है, डिसिप्लिन तो आपका बनता ही है, because एक दो दिन जिम जाने से कुछ नहीं होता, आपको कंटिन्यूसली जाना पड़ता है, कंसिस्टेंटली जिम जाना है एंड कंसिस्टेंटली डाइट लेनी है, तभी जाकर रिजल्ट्स आते हैं।
Number two number two point क्या है? jawline. jawline जितनी ज़्यादा वेल डिफाइंड होगी, चीक बोन्स जितनी ज़्यादा वेल डिफाइंड होंगी, आपका ओवरऑल फेस जितना ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड होगा उतना मैनली होगा, बिकॉज ज़्यादा अच्छा वेल डिफाइंड फेस मैनली माना जाता है। तो अच्छी jawline आप कैसे अचीव कर सकते हो, उसके लिए आपकी जो फेस पर फैट है वो एकदम कम होना चाहिए। जैसे ही फेस का फैट कम होता है आपकी jawline, चीक बोन की विजिबिलिटी बढ़ जाती है एंड फेस स्ट्रक्चर काफ़ी वेल डिफाइंड हो जाता है। अब फेस पे से फैट कम कैसे करना है वो पॉसिबल नहीं है, स्पॉट रिडक्शन पॉसिबल नहीं है। ओवरऑल body में से फैट कम करना पड़ेगा तभी जाके फेस से भी फैट कम होगा। ओवरऑल body पे से फैट कैसे कम करना है, कैलोरीज को डेफिसिट में खाना है एंड वर्कआउट करना है। अच्छा अच्छा वर्कआउट करोगे, कार्डियो करोगे एंड कैलोरी डेफिसिट में खाओगे तो ओवरऑल body में से ऑटोमेटिकली फैट कम हो जाएगा। जैसे ही body में से फैट कम होगा वैसे ही फेस पे से भी फैट कम हो जाएगा एंड आपकी jawline एंड चीकबोन की विजिबिलिटी बढ़ जाएगी एंड आपका फेस हो जाएगा बढ़िया वेल स्ट्रक्चर्ड। अभी मैंने खुद करके देखा हुआ है, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर पिक्चर्स दिखा देता हूँ, काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, आप क्लियरली देख सकते हो। इसके साथ साथ मैं एक चीज़ और करता था, वो क्या था कि मैं च्युइंगम खाता था। जब भी मैं जिम जाता था, जितने टाइम वर्कआउट करता था उतने टाइम मैं च्युइंगम भी खाता था। उससे उसके जो मैं जॉ के अराउंड थोड़ी मसल्स हैं वो ज़्यादा वेल डिफाइंड हो गई थी। अब आप चाहो तो ये वाला पॉइंट हटा सकते हो, च्युइंगम अगर आपको नहीं करनी है तो आप नहीं भी कर सकते, बट जो कैलोरी डेफिसिट है वो करना एंड कार्डियो वर्कआउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इस दोनों के बिना आप jawline अच्छी नहीं अचीव कर सकते। सिंपल वे यही है jawline को अचीव करने का, ओवरऑल body में से फैट कम करो, जैसे ओवरऑल body में से फैट कम होगा वैसे ही फेस फैट भी कम हो जाएगा एंड फेस फैट कम होते के साथ ही आपकी jawline की विजिबिलिटी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी एंड फेस स्ट्रक्चर्ड हो जाएगा। क्या चीज़ आपको नहीं करनी है, ये फालतू एक्सरसाइज जो भी यूट्यूब पर आपने देखी होंगी अपनी jawline को अचीव करने के लिए, इसमें से एक भी एक्सरसाइज आपको नहीं करनी है। इसमें से कुछ भी वर्क नहीं करता, सब कुछ फालतू है, ये एक भी प्रैक्टिकल एडवाइस नहीं है, इसमें से आपको कुछ रिजल्ट नहीं आएंगे, आप सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करोगे। कोई भी आपको चीज़, कोई भी प्रोडक्ट खरीदने की ज़रूरत नहीं है, ना ही ऐसी कोई एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। jawline को अचीव करने का सिर्फ वही तरीका है जो अभी मैंने आपको बताया। अब looksmaxxing का एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो क्या है आपकी आईब्राउज। अब लड़कियों की तरह इसे हमें शेप नहीं करना है, पतला नहीं करना है। फुल एंड थिक आईब्राउज अच्छी लगती है लड़कों की। तो जैसी भी आपकी आईब्रो है उसके जो ऊपर एंड नीचे एक्सेस हेयर है उसे बस आपको रिमूव करना है इस फेस रेजर से, बहुत ही सस्ता आता है। इससे क्या होगा, आपका फेस बहुत ज़्यादा क्लीन लगने लगेगा। एक तो आईब्रो के ऊपर जो एक्सेस हेयर है वो, और जो नीचे है वो, एंड जो यूनिब्राउ है, मेनली आपको यूनिब्राउ का हमेशा ध्यान रखना है, उसे आपको हमेशा क्लीन करके रखना है। सिर्फ इतनी सी चीज़ करने से पता होता है कि आपका फेस एकदम क्लीन लगने लगेगा। सिंपल इस आईब्रो के थोड़े बहुत क्लीन अप करने, तो बस आईब्रो के ऊपर नीचे एंड यूनिब्राउ को आप क्लीन करके रख सकते हो, आपको शेप देने की जरूरत नहीं है। शेप ज़्यादा दोगे तो फेमिनिन लगेगा, जो भी नेचुरल शेप है उसके अराउंड आपको अपना क्लीन रखना है बस एक्सेस हेयर को। ये सिंपल सी चीज़ है जो आपको अपने आईब्रो के अराउंड आपको अपने ध्यान रखना है। इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मत करना है, आईब्रो के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ भी मत करना। थर्ड पॉइंट है हमारा स्किन केयर। अब यार स्किन केयर भी ना थोड़ा टाइम लेता है, जितना आपको लगता है ना उससे तो ज़्यादा ही टाइम लेता है। बहुत लोगों को लगता है कोई, अब चाहे वो D I Y face mask हो, चाहे कोई बड़ी ब्रांड की प्रोडक्ट्स हो, दोनों ही चीज़ें यार थोड़ा टाइम लेती है, स्किन रिजल्ट दिखाने में थोड़ा टाइम तो लेती ही है। अब वो आपकी कोई भी स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, चाहे वो एक्ने पिंपल्स को ठीक करना हो, चाहे आपको अपने फेस पर से टैनिंग रिमूव करनी हो। टैनिंग रिमूव करने के लिए कोई फेस मास्क हो या एक्ने को हटाने के लिए कोई सिरम हो, दोनों चीज़ों में थोड़ा टाइम लगता है। आप स्किन केयर से इमीडिएट रिजल्ट्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। स्किन केयर का सिंपल फंडा है, उसे आपको अपनी लाइफस्टाइल का पार्ट बनाना पड़ेगा। आप रिजल्ट्स भूल जाओ, उसे अपनी लाइफस्टाइल का पार्ट बनाओ एंड अच्छे से अपनी स्किन केयर रूटीन फॉलो करो कंसिस्टेंटली। अगर आप स्किन केयर कंसिस्टेंटली फॉलो नहीं करते हो तो रिजल्ट्स तो भाई भूल जाओ। स्किन केयर का मेन फंडा यही है कि आपको उसे कंसिस्टेंटली फॉलो करना पड़ता है। फिर चाहे आपको डीआईवाई करना है वो फॉलो करो, आपको होम रेमेडीज फॉलो करनी है वो फॉलो करो, या आपको ब्रांड के प्रोडक्ट्स यूज़ करने हैं वो करो। दोनों जो भी कर रहे हो बस कंसिस्टेंटली करना है एंड रेगुलर बेसिस पे आपको अपनी स्किन का ध्यान रखना है, तभी आपको स्किन से रिलेटेड रिजल्ट्स मिलने वाले हैं, आपकी स्किन क्लियर होगी एंड टैनिंग रिमूव होगी तभी। और अगर आपको लगता है आपके स्किन के सीवियर इशूज़ है, बहुत ज़्यादा एक्ने है, आप एक्ने पिंपल से बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हो, तो एक्ने पॉजिटिव होने की बजाय एंड अपनी स्किन को उसी तरह एक्सेप्ट करने की बजाय मेरे अकॉर्डिंग तो आपको तुरंत एक्शन लेना चाहिए, कोई ना कोई स्टेप उस पर उठाना चाहिए। या तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको लग रहा है अगर आपको बहुत ज़्यादा एक्ने पिंपल है, सबसे पहले आपको जाना है डर्माटोलॉजिस्ट के पास, वो आपको अच्छी मेडिकेशन प्रिस्क्राइब करेंगे एंड उसे आपको लेना है एंड आपकी प्रॉब्लम बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगी। एंड इस चीज़ को प्लीज़ बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। अगर आपको लगता है कि आपके एक्ने एंड पिंपल्स बहुत ज़्यादा है, नॉर्मल नहीं है, टीनेज हार्मोन्स वाले नहीं है, आपको लग रहा है वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो आपको ज़रूर डर्माटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए बजाय स्किन पॉजिटिव एंड अपनी स्किन को एक्सेप्ट करने के, क्योंकि मैं उसके खुद ड्रॉबैक्स झेल चुका हूँ। मेरे को भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है एक्ने एंड पिंपल का। अपनी टीनेज लाइफ में मुझे बहुत अच्छे एक्ने होते थे पहले एंड मैं उससे काफ़ी ज़्यादा परेशान रह चुका हूँ, बिकॉज उससे क्या क्या होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका डाउन हो जाता है, आप सोशल गैदरिंग में जाने से बचते हो, आप लोगों से बात करने में कॉन्फिडेंट फील नहीं करते हो। आप जब सुबह उठते हो तो सबसे पहली चीज़ मिरर में क्या देखते हो कि एक्ने एंड पिंपल तो नहीं है फेस पे, एंड सोने से पहले लास्ट चीज़ भी आप यही देखते हो। तो अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस पर इतना असर मत आने दो। जैसे ही आपको लग रहा है कि आपके एक्ने नॉर्मल से ज़्यादा हैं या और लोगों से ज़्यादा सीवियर है, तो आपको डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना है एंड इस प्रॉब्लम को जल्दी से जल्दी सॉल्व करना है। जिन लोगों को भी ऐसी सीवियर कंडीशन नहीं है उन्हें क्या करना है, उन्हें सिंपल स्किन केयर रूटीन फॉलो करनी है। बहुत सारे प्रोडक्ट खरीदने की जरूरत नहीं है, बहुत कॉम्प्लिकेशन में घुसने की जरूरत नहीं है। Simple three step skin care routine follow करनी है, कोई भी कर सकता है एंड आराम से उसके लिए आप टाइम भी निकाल सकते हो। स्किन केयर क्या करनी है, सिंपल तीन स्टेप की, फेस वॉश, मॉइस्चराइजर, सनस्क्रीन। इसको एक स्टेप ऊपर ले जाना चाहते हो तो face wash, serum, moisturiser and sunscreen, चारों प्रोडक्ट्स आपको अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग चूज करने हैं। अगर इतना कॉम्प्लिकेशन नहीं घुसना, तीन स्टेप भी कर लो। अगर थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में करना है तो आप सिरम भी ऐड कर सकते हो, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। बट अगर आपको लग रहा है थोड़ा एक्सपेंसिव भी आते हैं, अभी एकदम से उसमें जाने की जरूरत नहीं है, अभी आप तीन स्टेप करो तो उसमें कंफर्टेबल हो जाते हो, आपको लगता है कि आप अच्छे से कर पा रहे हो, उसके बाद आप four step skin care routine follow कर सकते हो, जिसमें आपका सिरम भी आ जाता है। अब ये लास्ट पॉइंट है हेयर केयर। हेयर केयर भी सिंपल रखनी है, इसमें भी ना थोड़ा सा टाइम लगेगा रिजल्ट्स आने में, बट स्किन केयर से कम टाइम लगता है हेयर केयर के रिजल्ट्स आने में। तो हेयर केयर में भी आपको तीन या फोर स्टेप की simple hair care routine follow करनी होती है। वो रूटीन क्या है, आपको उसमें चाहिए shampoo, conditioner, hair mask and hair oiling. ये चार चीज़ें हो गई जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हेयर ऑयलिंग आप हमेशा कर सकते हो अपने हेयर वॉश से पहले, पंद्रह से तीस मिनट पहले आप अपना हेयर ऑयल लगा सकते हो, उसके बाद अपने हेयर वॉश कर लो। हेयर वॉश आपको करना है तीन से चार बार हफ्ते में, इससे ज़्यादा नहीं करना। ज़्यादा करोगे तो स्कैल्प ड्राई आउट हो जाएगी। तीन से चार बार आप करोगे शैम्पू, एंड जितनी बार आप करोगे शैम्पू उतनी बार आपको यूज़ करना है कंडीशनर। कंडीशनर क्या करता है, न्यूट्रिएंट्स आपके बालों में वापस डालता है जो भी निकल जाते हैं शैम्पू करते टाइम, तो वो अच्छा हेल्दी एंड हाइड्रेट करके रखता है अपने बालों को। इसलिए कंडीशनर करना बहुत इंपॉर्टेंट है जितनी बार आप शैम्पू कर रहे हो। तो कम से कम आपको हफ्ते में तीन बार तो करनी हेयर ऑयलिंग एंड तीन से चार बार करना है हेयर वॉश। एंड जब भी हेयर वॉश करोगे कंडीशनर यूज़ करना है, एंड चाहो तो कंडीशनर को रोज़ भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद अगर हेयर मास्क की वो आपके जो बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाता है, बट वो रोज़ाना यूज़ करने की चीज़ नहीं है, उसे आप हफ्ते में बस एक बार लगाओ। अपने बालों में आप उसे लगाओगे शैम्पू करने के बाद एंड then पानी से वॉश करो, काफ़ी हेल्दी सिल्की स्मूथ बनाता है। और फ्रिज की अगर आपको प्रॉब्लम फ्रिजी हेयर है तो वो भी ठीक करता है आपके बालों को hair mask. And hair mask different different आते हैं आपके हेयर टाइप के अकॉर्डिंग, वो आप खुद चूज़ कर सकते हो कि आपको क्या इशू है हेयर में, उसके अकॉर्डिंग आप हेयर मास्क चूज़ कर सकते हो एंड हफ्ते में एक बार लगा सकते हो। ब्रांड्स वाले लगाना चाहो तो वो भी लगा सकते हो एंड नेचुरल रेमेडी आप घर पर भी बना सकते हो, हेयर नेचुरल हेयर मास्क भी आप बना सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छे वर्क करते हैं, उनके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते, तो वो ज़्यादा ईजी रहेगा आपके लगाने के लिए। तो ये सिंपल तीन से चार स्टेप की हेयर केयर रूटीन है जिससे आपके जो बाल हैं वो अच्छे रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। बट यार आप कितनी भी हेयर केयर रूटीन फॉलो कर लो, आप अपने जेनेटिक्स के साथ फाइट नहीं कर सकते। अगर आपको जेनेटिकली हेयर फॉल हो रहा है, बहुत ज़्यादा सीवियर हेयर फॉल हो रहा है, तो आप उसे कोई हेयर केयर रूटीन से नहीं रोक पाओगे। अगर आपको लग रहा है थोड़ा बहुत भी आपको ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है तो आपको डॉक्टर को कंसल्ट करने की ज़रूरत है। वो आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे जिससे आप हेयर फॉल को कम भी कर सकते हो एंड रिवर्स भी कर सकते हो। मिनॉक्सिडिल जैसी चीज़ें, पीआरपी जैसी चीज़ें आपके हेयर फॉल को कंट्रोल कर सकती हैं, हेयर फॉल को रिवर्स भी कर सकती हैं। पर कोई भी यूट्यूब वीडियो देख के आपको ये चीज़ें नहीं करनी है बिकॉज ये बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं और इसके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। इसलिए कोई वीडियो से इन्फ्लुएंस होकर आपको ये काम नहीं करना। अगर आपको लगता है यार मेरा थोड़ा हेयर फॉल जो नॉर्मल से ज़्यादा हो रहा है और जेनेटिकली भी आपका ऐसा रिकॉर्ड है कि आपके फैमिली में बॉल्डनेस का इशू पहले भी रह चुका है और आप डर रहे हो कि आप भी बॉल्डनेस की तरफ जा रहे हो, तो आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना है। उसके बाद जो प्रिस्क्रिप्शन देंगे उसके अकॉर्डिंग आप अपनी हेयर केयर कर सकते हो एंड उसी के अकॉर्डिंग जो भी प्रोसीजर डॉक्टर ने आपको रिकमेंड करा है उसे आप ऑप्ट कर सकते हो। यार ये थे बेसिक तीन से चार पॉइंट्स looksmaxxing के जो मैंने ऑनेस्टली एंड अच्छी तरह से इस वीडियो में डिटेल में बताने की कोशिश करी है। एंड कोई भी फालतू चीज़ आपको रिकमेंड नहीं करी है, सारी रियलिस्टिक चीज़ें बताई हैं, अच्छी रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन के साथ आपको बताई, कोई भी फॉल्स होप नहीं दी है। ये था मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन looksmaxxing पर। आपको वीडियो हेल्पफुल लगी या नहीं लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। एंड इसमें जो भी मैंने सब पॉइंट्स टच करे हैं उसमें से अगर आपको किसी भी एक पॉइंट पर डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिख के जाना हो। जिस भी टॉपिक पर ज़्यादा कमेंट्स होंगे उस पर मैं नेक्स्ट डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा। looksmaxxing करना बहुत कोई डिफिकल्ट काम नहीं है, बहुत ही ईजी काम है, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग भी नहीं है। आप जो भी अपनी लाइफ में करते हो, स्कूल जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो या जॉब कर रहे हो, उसके साथ आप ईजिली से अपनी लाइफ में इंक्लूड कर सकते हो। बहुत ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेगी, सिंपल सी चीज़ें आप इसे ईजिली फॉलो कर पाओगे एंड आप भी अपने लुक्स को मैक्स आउट कर सकते हो इस चीज़ को फॉलो करते हुए। एंड मैं ये खुद कर चुका हूँ तो मैंने आपको प्रूफ दिखाई दिया था। एंड आप भी अगर ये करना चाहते हो तो ईजिली इस वीडियो को फॉलो करो तो करो एंड आप भी ऐसे ही रिजल्ट्स अचीव कर सकते हो। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।